आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही क्रिस्पी करेले के चिप्स उसके लिए मैंने करेले लिये हैं और इसको अब हम काट लेंगे पहले हम थोड़ा से स्कूपर से काटेंगे अब बहुत ही थोड़ा से इसको नीचे से काट के साइड में कर देंगे यह वेस्ट था तो हम इसको ह निख क्रिस्पी बने मैं इस तरीके से चुटने किसे करे हमारे किख सकते हैं All the time हम साइसे मैं काटे के लिंग रखल हम साइड में वह ना है बोल आपके साइड में यहाले लेगा के लें मैं। तारीकले लिख लें पानी अनटें में पानी डालने के बाद अब हमें डालना है इसमें ये चम्मच नमक अब हम इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे जिसमें नमक अच्छे से सी में घुल जाए पानी में अब हम चिप्स को ये करेले जो हमने काटके रखे हैं स्लाइसे में इसको हम इसमें पानी में डाल दें अब इनका पानी निकाल लेंगे आदे गॉंटे बाद मैंने पानी निकाल लिया है अब हम इसको साफ पानी फिर से डालेंगे और एक बार इनका अच्छे से धो लेंगे इसमें जो एक्स्ट्र नमक होगा हो सारा निकल जाएगा अब हम इसका सारा पानी हटा लेंगे और फिर से एक बोल लेंगे अब इसमें डालेंगे हम नमक नमक डालने के बाद अब डालेंगे हम इसमें लाल मिर्च का पाउडर और डालेंगे इसमें हम गरम मसाला साथ में डालेंगे इसमें चाट मसाला थोड़ी सी बहुत ही थोड़ी सी डालेंगे इसमें हींग और बहुत ही थोड़ा सा डालेंगे इसमें हम अजवाइन अब कम्बाइन के लिए डालेंगे हम इसमें दो चमच बेसन अच्छी से मिक्स कर लेंगे इसको हम इसमें पानी वगेरा कुछ भी नहीं डालेंगे अब हम डालेंगे इसमें ये slices जो हमने करे ले के करके रखे थे और इनको बहुत ही बढ़ी ऐसे mix करेंगे जिसमें इस सारा मसाला इसी में अच्छे से coat हो जाए अब देख सकते हैं बढ़ी ऐसे mix हो चुका है अब इनको करना है में डीफ्राई उसके लिए मैंने रखाया कूप सारा तेल और बढ़िया से गरम कर लेंगे एक एक करके सारे हम slices इसमें तेल में डाल देंगे और इनको हम डीफ्राई करेंगे अच्छे से हम इसको चलाते रहेंगे बीच बीच में इससे हमारे बहुती क्रिस्पी और कुरकुरे चिप्स बनके तयार होंगे आप देख सकते हैं इसका color change हो गया है चिप्स भी हमारी बढ़िया से fry हो चुकी है अब इनको हम किसी छन्नी में निकाल लेंगे इस तरीके से निकाल लेंगे अब इनको हम किसी प्लेट में सर्व करने के लिए च्रांस्फर करेंगे बनके तयार है हमारी मज़ेदार सी क्रिस्पी कुरकुरे करेले के चिप्स